Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम फोर टक्स ब्लाउज़ बनाएंगे, विथ बैक में हम डिज़ाइन भी बनाने वाले हैं और इसे हम 34 साइज़ का बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 80 सेंटीमीटर मैन फैब्रिक और 80 सेंटीमीटर लाइनिंग फैब्रिक लिया है। हमने थोड़ा प्लेन फैब्रिक भी लिया है जिससे हम बैक की डिज़ाइन बनाने वाले हैं। यदि आपको हमसे ऑनलाइन ब्लाउज़ सीखना है तो Playstore पर हमारा ऐप से Surti Designer के नाम से, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहाँ पर जाकर आप ऐप को install कर सकते हैं और ब्लाउज़ को सीख सकते हैं। तो चलिए अब हम कटिंग को स्टार्ट करते हैं।
तो पहले हमें एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इसके बाद हमें यहाँ पर टोटल लेंथ जो है वो रखनी है। तो टोटल लेंथ हम साढ़े तेरह इंच रखेंगे, वन इंच प्लस कर लेना है, साढ़े चौदह इंच रखना है। शोल्डर रख रहे हैं साढ़े पाँच इंच, आर्महोल रखना है हमको छः इंच। यहाँ पर हम चेस्ट का चौथा भाग लेंगे, चौंतीस का चौथा भाग साढ़े आठ इंच और दो इंच मार्जिन। जो हमारी वेस्ट है वो है ट्वेंटी एट, उसका fourth part seven inch, two inch margin और वन इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है और वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमारी बैक पार्ट की मार्किंग हो गई। अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो फोर टक्स ब्लाउज बना रहे हैं, वो फ्रंट से ओपन रहेगा, तो इसे हमें ओपन साइड से ही निकालना है। तो हमने यहाँ पर एक मार्क कर लिया है फैब्रिक को स्ट्रेट करने के लिए। दूसरी जो मार्किंग है हमने आई हुक की पट्टी के लिए की है। अभी यहाँ से हमें शोल्डर ले लेना है five point five inch, armhole रखेंगे सिक्स इंच, चेस्ट का fourth part eight point five inch, two inch margin के लिए, sorry two point five inch margin के लिए। अब यहाँ पर हमें टोटल लेंथ रखनी है, जो हमारी साढ़े तेरह इंच है उसमें से वन इंच सिर्फ माइनस करके रख लेना है। टोटल लेंथ साढ़े तेरह थी तो वन इंच माइनस किया साढ़े बारह। यहाँ पर वेस्ट का चौथा भाग सात इंच, ढाई इंच टक्स के लिए और ढाई इंच मार्जिन के लिए रखा है और वन इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई दी है। टक्स जो हमारी नेक की विड्थ है वो टू पॉइंट फाइव इंच रखेंगे और नेक की लेंथ हम सिक्स इंच रखेंगे। यहाँ पे राउंड शेप देना है। बेल्ट की मार्किंग करेंगे तो एक साइड से बेल्ट को लेना है थ्री इंच, यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट और टू पॉइंट फाइव इंच मार्जिन। यहाँ से टू पॉइंट फाइव इंच लेकर शेप दे देना है और इन सभी पार्ट्स को हमें कट करना है। स्लीव्स नॉर्मली हम छोटी बनाएंगे तो उसे हम बाद में कट करेंगे। ये देखिए, तो हमने इन पार्ट्स को कट कर लिया। अब इसे हमें मेन फैब्रिक पर कट करना है। तो डिज़ाइन को देखते हुए हमें यहाँ पे फैब्रिक को कट करना है। देखिए इसकी जो डिज़ाइन है वो टेढ़ी आ रही है, इस टाइप से रखेंगे तो ऊपर के साइड पर डिज़ाइन आएगी इसकी। तो हमें इस तरीके से रख कर इसको कट कर लेना है।
यहाँ से बेल्ट निकालेंगे। तो पार्ट्स हमने कट कर लिए, अब स्टिचिंग करनी है इनकी। तो सबसे पहले हमें बेल्ट को स्टिच करना है। तो एक साइड से हमने थ्री इंच लिया था और एक साइड से हमने two two point five inch लिया था। तो यहाँ पर इस तरीके से इसको रखना है और ये वाला पार्ट हम इस तरीके से रखेंगे। यहाँ से इसको स्टिच करना है। नीचे के साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके इसको पलटते हुए स्टिच करना है। आप चाहें तो यहाँ पर पट्टी भी लगा सकते हैं नीचे के साइड पर। ये देखिए, इस तरह से हमने बेल्ट को दोनों कंप्लीट कर लिया और लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में स्टिच भी कर लिया है। यहाँ पर हम फोर इंच की मार्किंग करेंगे, लेंथ में हम टू पॉइंट फाइव इंच की, यहाँ से इसके स्ट्रेट में टू पॉइंट फाइव इंच की मार्किंग करनी है। यहाँ से हम टू इंच की मार्किंग करेंगे और यहाँ से हम फाइव पॉइंट फाइव इंच की मार्किंग करेंगे। यहाँ से हमें थ्री इंच की मार्किंग करनी है, यानी कि ये जो चारों टक्स होंगे वो डेढ़ से दो इंच तक की दूरी पर सभी रहेंगे, ठीक है। दूसरे साइड भी हमें उसकी एज it is marking कर लेनी है, डैप जो किया है हमने, इसको स्टिच करना है। इसकी टक्स की विड्थ हम 1.25 इंच रखेंगे क्योंकि हमने इसको ढाई इंच रखा था। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर हमें कट करना है, तो इस तरह से थोड़ा सा तिरछे में कट करेंगे। अब इसमें हम बेल्ट को अटैच करेंगे। तो इस तरह से जो थ्री इंच था उसको हमें आगे की साइड पर रखकर स्टिच करना है और नीचे की साइड जो टक्स थी उसको फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से। अब हमें यहाँ पर हुकी पट्टी लगानी है, तो लाइनिंग फैब्रिक को डबल करते हुए स्टिच करना है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे, नीचे के साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक फोल्ड करते हुए एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। तो यहाँ पर हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई। अब आई की पट्टी को लगाना है, तो आई की पट्टी को विड्थ में हमें थ्री इंच रखना है और एक साइड से हमने इसको फोल्ड भी कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसको इस तरीके से रखेंगे और इसे यहाँ से स्टिच करेंगे।
ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। एक्स्ट्रा पट्टी कट कर देना है। दोनों नेक को हम बराबर रख लेंगे। अगर कोई पार्ट छोटा बड़ा हो रहा है तो उसे कट करके बराबर कर देना है। तो हमने इसको बराबर कर दिया। अब नेक पर लगानी है हमें पाइपिंग। तो हमने क्रॉस में पाइपिंग कट की थी और डबल करते हुए नेक पर स्टिच कर देना है। इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरह से पाइपिंग बना लेनी है और इसको कंप्लीट कर देना है। ये देखिए इस तरह से बन गई है। दूसरा नेक भी इसी तरीके से कंप्लीट कर लिया है और फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया। आर्मोल के साइड पर हाफ इंच की गोलाई देनी है। नेक की विड्थ हम यहाँ पे 2.5 इंच रखेंगे और नेक की लेंथ हम 12 इंच रखेंगे। इस तरह से हमें यहाँ पर शेप देना है। यहाँ पर हमारी शेप कुछ इस टाइप की आएगी, लेकिन हमें यहाँ पर इस टाइप का नहीं बनाना है। हमें जो इसका सेंटर वाला है, जो भी हम मार्किंग कर रहे हैं, वो वाला पार्ट हमको कट करना है। इसका बाहर के साइड वाला पार्ट कट नहीं करना है। ये देखिए इस तरह से इतना पार्ट हमने कट किया। अब इसे हमें मेन फैब्रिक पर रखकर स्टिच करना है। तो मेन फैब्रिक को हम रखेंगे राइट साइड पर। तो पहले हमें नेक को कट करना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हम इसको स्टिच करेंगे नेक को। तो पिन अप करते हुए स्टिच कर लेना है इसको। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और पूरे ही नेक पर कट लगाकर इसको पलट देंगे। एक स्टिच लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करना है। अंदर के साइड इसको फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे नेक को।
बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। अब यहाँ पर हमने डोरी बनाई और डोरी को इस तरह से टू टू इंच के पीस में कट कर लेना है सभी डोरी को। तो इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें इसे नेक पर लगाना है। तो देखिए जहाँ पर हमने शेप दी थी वहीं से लगाना इसको स्टार्ट करना है। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए हम स्टिच करेंगे। तो इस तरह से पूरे ही फोल्ड करके लूप हमें लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से लूप को लगा लेना है। दूसरे साइड भी सेम इसी तरीके से लूप्स को लगाना है। तो दूसरे साइड भी लगा लिया। अब इसमें हम मोतियों को अटैच करेंगे। तो जो लूप लगाई है उसके सेंटर पर मोतियों को टक करना है। ये देखिए इस तरह से टक करना है मोतियों को। तो मोतियों को हमने यहाँ पे टक कर लिया। अब यहाँ पे हमें 3.5 इंच की एक पट्टी ली है, इसको उस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद इसका साइड का एक्स्ट्रा जो फैब्रिक होगा उसको कट करेंगे। इसको पलटना है। ये देखिए अब इस पर हम आयरन करेंगे। आयरन करने के बाद इस पर हमें प्लेट्स डालनी है। ये देखिए इस तरह से छोटी छोटी प्लेट्स डालना है।
ये देखिए, इस तरह से पूरे ही फैब्रिक पर प्लेट्स डालनी है। अब यहाँ से हमें इस तरह से लटकन को बनाना है तो 3.5 इंच के स्क्वायर पीसेस लिए इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे दोनों साइड से। इसके सेंटर पर डोरी रखनी है, इसको इस तरह से फोल्ड करना है और इसको स्टिच कर देना है। ये देखिए, तो हमारी जो लटकन है वो इस टाइप से बनकर कंप्लीट हो जाएगी। अब यहाँ पर हमें बैक टक्स लगाना है जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। नीचे के साइड पट्टी लगानी है, पट्टी की विड्थ हम टू इंच रखेंगे। ये देखिए, इस तरह से नेक को बना लिया। अब यहाँ पर हमें लेस लगा देनी है। अब ये वाली जो हमारी ये हमने प्लेट्स डालकर जो बनाई है उसको हम यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम इसको स्टिच करेंगे। तो सेट करने के बाद इसको स्टिच कर देना है। अब इसमें हमें लेस लगानी है। अब यहाँ पर हमें लेस लगा देनी है। अब देखिए, ये फैब्रिक को हमने अंदर के साइड फोल्ड किया और उसमें लेस भी लगा दी है। अब यहाँ पर हम इसको स्टिच करेंगे। इस तरह से हमने इसको स्टिच कर दिया है। नीचे के साइड से एक्स्ट्रा कट कर देना है। अब इसमें हमें मोती लगाने हैं, तो मैंने छोटे साइज़ के मोती लिए हैं उनको लगाने के लिए। यहाँ पर हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए मोतियों को टक कर देंगे।
ये देखिए, इस तरह से मोतियों को टक कर दिया। अब हमें इसके बाद यहाँ पर स्लीव्स कट करनी है तो स्लीव्स की लेंथ 3.5 इंच रखी, आर्मोल हमने 9.5 इंच रखा है और इस तरह से स्लीव्स को कट कर देना है। तो नॉर्मली हमने इस पर पलट कर उस पर लेस लगा ली है। दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से कट कर देंगे। ये देखिए, तो स्लीव्स हमारी कट कर कंप्लीट हो गई है। यहाँ से साइड से स्टिच कर देना है, शोल्डर को स्टिच करना है। अब हमें स्लीव्स को अटैच करना है, तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसको हम फ्रंट में स्टिच करेंगे। यहाँ पर सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर और वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट और स्लीव्स राउंड जो भी हो आपका वो आप यहाँ पे इस तरह से मार्किंग करके तीनों मार्किंग को मिलाते हुए स्टिच लगाएंगे। साइड से एक स्टिच और कर लेना है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये फोर टक्स ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.